मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है very delicious, tasty, yummy and mouth melting Oreo ice cream. आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही है, साथ ही खाने में भी उतनी ज़्यादा टेस्टी है और बनाना आसान। और इसे हम बनाने वाले हैं एकदम मार्केट स्टाइल में और उन्हीं चीज़ों का यूज़ करेंगे जो मार्केट वाली आइसक्रीम में होते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है दूध और ये है जीएमएस पाउडर। जीएमएस पाउडर डालने से आइसक्रीम की क्वांटिटी दुगनी हो जाती है। ये है सीएमसी और कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है, मीन्स ढाई सौ एम एल। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, बस गाढ़ा होना चाहिए, फुल क्रीम वाला होना चाहिए। ये है कॉर्नफ्लोर, ये एक टीस्पून है जो छोटा वाला स्पून होता है। और ये है जीएमएस, ये एक टेबल स्पून है जो बड़ा वाला स्पून होता है। और शक्कर भी दो टेबल स्पून है, मीन्स बड़ा वाला जो स्पून होता है उसी से हमें लेना है। और ये है C M C one eight spoon, spoon नहीं है तो आप दो चुटकी डाल सकते हैं। उसके अलावा ये है मिल्क पाउडर, ये अराउंड डेढ़ टेबल स्पून है। डालकर हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। ध्यान रहे मैंने दूध कच्चा यूज़ किया है। उसके बाद मैंने इसको गैस पर रखा है। गैस पर रख कर इसे हमें कंटिन्यूसली इस तरीके से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज़ वो जल जाएगा। इस तरीके से हमें तीन से चार मिनट तक पकाना है या तब तक जब तक कि स्पून के ऊपर इस तरीके से एक थिक लेयर ना आ जाए, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अभी मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। ऑफ कर कर इसे मिक्स करते हुए हमें ठंडा करना है, अदरवाइज़ इसके ऊपर मलाई का एक परत आ जाएगा। अब ये है ओरियो बिस्किट। ओरियो बिस्किट का मैंने एक पैकेट लिया है। पैकेट लेकर इसमें से कुछ बिस्किट्स मैं गार्निशिंग के लिए अलग कर रही हूँ और बाकी सारे जो बिस्किट्स है उसको एक लिप लॉक वाले बॉक्स पॉलीथीन में डालकर इसका मैं पाउडर बना लूँगी। तो अभी मैंने इसको इसमें डाल दिया है, डाल के इसका पाउडर बना लूँगी। मिक्सी में डाल के नहीं ग्राइंड करना है, हमें एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, जस्ट दरदरा कूटना है। ये जो आइसक्रीम है इसमें मैं जीएमएस और सीएमसी का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसे मैं मार्केट स्टाइल में बना रही हूँ। आप चाहो तो सिर्फ व्हिपिंग क्रीम और ओरियो बिस्किट से बना सकते हैं, जैसे कि यूट्यूब में दिखाया जाता है, बट वो टेस्ट और मार्केट वाले आइसक्रीम का जो टेस्ट है दोनों डिफरेंट रहेगा। अगर आपको एकदम मार्केट स्टाइल में बनाना है तो आप ऐसे बनाना। अब बिस्किट को आप देख सकते हैं मैंने दरदरा क्रश कर लिया है। उसके बाद एक मिक्सिंग बाउल में मैं व्हिपिंग क्रीम ले रही हूँ। व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने वन एट स्पून यानी तीन से चार बूंद जितना वनीला एसेंस डालकर इसे अच्छे से मैं बीट कर रही हूँ।
हम जीएमएस डाल रहे हैं तो हमारी आइसक्रीम की क्वांटिटी ऐसी ही दुगनी होती है, तो हमें व्हिपिंग क्रीम नहीं भी डालने से चलेगा, अगर है तो बहुत अच्छी बात है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारा उबाल के रखा हुआ ठंडा किया हुआ दूध, और ये है कंडेंस मिल्क, ये वन फोर्थ कप है। कंडेंस मिल्क भी आप स्किप कर सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो। अब इसे हमें तब तक बीट करना है जब तक कि ये क्वांटिटी में दुगना ना हो जाए। इतना बीट करने के लिए मुझे छः से सात मिनट का टाइम लगा। अब इसमें हमें क्रश किया हुआ ओरियो बिस्किट डालना है। एक्चुअल में मैंने पहले ही ओरियो बिस्किट डाल के मिक्स कर दिया था, बट बाय मिस्टेकली वो वीडियो डिलीट हो गया। आप देख सकते हैं इसमें पहले से ओरियो बिस्किट के टुकड़े दिखाई दे रहे हैं।
यहाँ पे अभी हमें बीटर की आवश्यकता नहीं है, इसे अच्छे से मिक्स करना है स्पून या स्पैचुला से। आप देख सकते हैं हमारी आइसक्रीम कितनी थिक है, एकदम मार्केट वाली आइसक्रीम जैसे। हमने जीएमएस डाला है इसलिए हमारी आइसक्रीम थिक है और सीएमसी डाला है इसलिए हमारी आइसक्रीम फ्रिज से निकालने के बाद भी जल्दी मेल्ट नहीं होगी। तो अब आइसक्रीम अच्छे से मिक्स हो गया, इसको मैं डाल रही हूँ एक बॉक्स में। आप किसी भी बॉक्स में डाल सकते हैं जिसमें कैप हो, ढक्कन हो, या फिर आप किसी भी कंटेनर में डालकर सिल्वर फॉइल से या किसी क्लीन रैप से कवर कर सकते हैं। उसके बाद इसको मैं ओरियो बिस्किट से अच्छे से गार्निश कर रही हूँ। देन रात भर फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दे रही हूँ। नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं हमारी जो आइसक्रीम है बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सेट हो गई है। तो अब आप भी ये tasty and yummy Oreo ice cream ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर ज़रूर करें और subscribe करें। Thank you.